नमस्कार स्वागत है आपका टॉप फाइव में मैं हूं सिक्ता और खबरों की शुरुआत करते हैं देश की बड़ी खबर 2011 से देश भर के सभी बोर्ड ग्यारवी और बारवी में मैट्स और बायो ग्रूप में एक ही सिलोगस लागू करेंगी अभी CVSC, ICSC और राजियों के 30 से जादा बोर्ड अपने अपने हिसाब से माट्स और बायो की पढ़ाय करते हैं जिसे इंजिनेरिंग और मेडिकल की ओल इंडिया परिक्षाओं में बराबरी की प्रतियों किता नहीं हो पाती ऐसा होने के बाद देश भर में मेडिकल और इंजिनेरिंग के लिए कामन इंजिनेरिंग के लिए कॉमन एंजिनस टेस्ट कराया चाससाथ सब्एम अगर बच्चों को equal opportunity के साथ आगे बढ़ना है तो एक इम्थिहान के साथ admission होना चाहिए medical college में और engineering college और जब तक core curriculum नहीं होगा तो उसमें समिझ दीजिए समानता जो आनी चाहिए वो नहीं आएगी क्योंकि अगर आप different syllabus के साथ बच्चों को को कि हम्तियान में बैठो उनकी equality of opportunity नहीं रहेगी हमने सारे state boards को लिखा as a part of COP से कि वो जो उनका curriculum है science or math subjects का उसमें उसमें क्या addition or delicious जाते हैं उन्हें ने वो सुजाव हमको दिये उन सुजावों को expert committee ने जहां पे बैठ करके देखा कि किस तरीके से सामन्जे सस्था भी किया सकता है कि एक core बने जो की सारे के सारे state boards और national boards ले सके और अब सीबे चलते हैं हमारे समाज़ा रिदेश जोशी के पास रिदेश जो चातरी एक खबर सुन रहे हैं उन लोगों को आप इस वक्त क्या बताएगे अब ही की खबर यह है कि अगले सार जो बच्चे 11 में जाएंगे 2011 में जुलाई में जो बच्चे 11 की पढ़ाई शुरू कर रहे होंगे सिखता वो लोग जो हैं पूरे देश में एक common करिकुलम पढ़ेंगे Maths और Science का और वो चारों सब्जेक्ट जो हैं जो Mathematics, Physics, Chemistry और Biology इन चारों करिकुलम जो हैं जो हमारे पास इस वक्त उपलब दें वो करिकुलम जो हैं वो पूरे देश में एक से पढ़ाय जाएंगे उसका मतलब यह होगा कि अब जो है एक Level Playing Field हो गया जहें यूपी बोर्ड का हो, बिहार बोर्ड का हो, या मधिवर्देश बोर्ड का हो, या फिर CBST, ICST बोर्ड का हो वो बच्चा मैट्स और साइंस की एक ही चीज पढ़ रहा होगा, एक ही करिगुलम पढ़ एक ही पाठिक्रम पढ़ पढ़ तो उसके बाद ही होगा आने वाले दिनों में तेयारी ये है कि एक टास्फोर्स का गठन होगा आपते बर के वीतर, वो 2013 है जब होगा, जब दो साल पूरे हो जाएंगे इन बच्चों को पढ़ते हुए और दुबार्वी के परिक्षा पास कर रहे होंगे, तो उस वक्त ये जो इंट्रेंस एक्ज सिते हां जब हैंड में आपको एक उधारन देता हूं जैसे अगर यूभी वोर्ट से बच्चा पढ़ रहा है तो उसके लिए मैंथमेटिक्स की शे शाथ कितामें लगाई जाती है पड़ने के लिए लेकिन जब आप भाई ये इस थी आई पार्थी करम होता आया और उसके आप एक entrance test के लिए आएंगे किसी engineering या medical के या undergraduate course के लिए अब आपके लिए एक बराबरी की लवाई रही होगी क्योंकि आपने पूरे दो साल जो है एक ही पार्टिक्रम को पड़ा है Qbaw.com Qbaw.com